Welcome student, कैसे हैं आप सब। चलिए, बहुत दिनों के बाद हम लोग चल रहे हैं 10th class chapter 15 अध्याय 15 में, है ना, आनुवंशिकी जनको से संतानों तक। ये 12th biology के लिए भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आनुवंशिकी और विभिन्नताएं, और साथ ही साथ बीएससी के लिए भी इम्पोर्टेंट है, बीएससी सेकेंड ईयर के लिए, ठीक है, और फर्स्ट ईयर में भी कुछ है यहाँ पर, है ना। तो ये और बहुत सारे NEET के एग्जाम में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी ये यूजफुल टॉपिक्स है, ठीक है। जैसे कि आनुवंशिक जनको से संतानों तक, यहाँ से क्लियर कर लेते हैं हम लोग। तो मैं पूरा पुस्तक के हिसाब से ही एकदम टॉपिक टू टॉपिक क्लियर करते जा रहा हूँ, है ना। तो सबसे पहला टॉपिक आता है जीवों में समानता एवं विभिन्नता। अब जीवों में समानता एवं विभिन्नता का मतलब क्या होता है कि जीवों में एक ही जाति के जीवों में क्या पाई जाती है, समानता पाई जाती है ना, और अलग अलग जातियों में क्या पाई जाती है, विभिन्नता पाई जाती है। इसको मैं ज़्यादा समझाऊंगा नहीं। मतलब जैसे मनुष्य जाति है तो मनुष्य जाति में समानता पाई जाती है, ठीक है ना। अब मनुष्य मनुष्य जाति में समानता पाई जाती है, ओके, है ना, लेकिन एक मनुष्य दूसरे मनुष्य से क्या होता है, भिन्न होता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। मनुष्य जाति के अंतर्गत आएगा तो सब मनुष्य आएगा, ठीक है, लेकिन उस मनुष्य में भी एक दूसरे में क्या पाई जाएगी, विभिन्नता पाई जाएगी। इसी को हम लोग समझने वाले हैं। चलिए, तो सबसे पहला टॉपिक आता है आनुवंशिकी क्या है, आनुवंशिकी क्या है, Heredity क्या है, ठीक है ना। तो आनुवंशिकी को समझने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा आनुवंशिक लक्षण क्या है, आनुवंशिक लक्षण क्या है। तो मैं आनुवंशिकी का पहले परिभाषा नहीं दूंगा, पहले परिभाषा दूंगा मैं आनुवंशिक लक्षण का। तो आनुवंशिक लक्षण क्या है, देखिए कि सभी जीवों में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो उनके जनक से प्राप्त होते हैं, जनको से प्राप्त होते हैं। जैसे कि अधिकतर आप लोग देखना कि पेरेंट्स के कुछ गुण बच्चों को प्राप्त होते होते हैं, ठीक है। जैसे कि पेरेंट्स गोरे हैं तो बच्चे अधिकतर काले हो जाते, सॉरी गोरे होते हैं, है ना, ठीक है, और काले हैं तो अधिकतर काले होते हैं। लेकिन कुछ ऐसे सिचुएशन हैं जिसमें काले पेरेंट गोरे होते हैं लेकिन काले जाते हैं, बात की बात है। उसी तरह देखेंगे उसके नाक कान कुछ कुछ सिमिलरिटी मिलती रहती है, है ना। तो वो पूरा का पूरा गुण कहाँ से आया है, जनक से आया है, ठीक है। तो सभी जीवों में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो जनकों से प्राप्त होते हैं, जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं, ठीक है, आनुवांशिक लक्षण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, आनुवांशिक लक्षण कहलाते हैं, आनुवांशिक लक्षण कहलाते हैं, ठीक है। और पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं, ओके। कई बार देखना कि किसी पेरेंट्स के जो आँख है वो भूरा होता है तो उसके जो बच्चे होते हैं वो भी भूरा, उसके आँख होते हैं वो भी भूरा होते हैं, उसके और बच्चे होते हैं उसका आँख भी भूरा होते हैं। मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होते रहते हैं, चल रहते रहते हैं। कुछ ऐसे लक्षण होते हैं, आनुवांशिक लक्षण कहलाते हैं। उस लक्षण उस लक्षण को हम लोग क्या बोलते हैं, आनुवांशिक लक्षण कहते हैं ना। तो सभी जीवों में कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो जनकों से प्राप्त होते हैं, जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं, आनुवांशिक लक्षण कहलाते हैं, ठीक है ना। ये हो गया आनुवांशिक लक्षण के परिभाषा। यहाँ पर मैं पॉइंट को यहाँ नीचे डाल दिया हूँ, लेकिन आनुवांशिक लक्षण की परिभाषा ये है, ठीक है। अब आनुवांशिक की परिभाषा ये है, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा है कि आनुवांशिक लक्षण की परिभाषा ये करके, ठीक है, लेकिन यहाँ पर है क्या है, यहाँ है, ठीक है।
अब अनुवांशिकी की परिभाषा देखिए, है ना, कि किसी जीव के, किसी जीव के, कोई भी जीव के ना, किसी जीव के एक पीढ़ी से, है ना, ये बना दिया मैंने पहला पीढ़ी, अरे दूसरा पीढ़ी, अरे तीसरा पीढ़ी, इसका बेटा, इसका और बेटा, मतलब इसका नाती। <laughs> चलिए ठीक है। तो किसी जीव के एक पीढ़ी से उसी जीव के, उसी जीव के दूसरे पीढ़ी में लक्षणों के स्थानांतरण की प्रक्रिया, अर्थात कौन से लक्षण, अनुवांशिक लक्षण। अनुवांशिक लक्षण इसलिए पहले समझाया मैंने, ठीक है। तो किसी जीव के एक पीढ़ी से उसी जीव के दूसरे पीढ़ी में अनुवांशिक लक्षणों के स्थानांतरण की प्रक्रिया को अनुवांशिकी कहते हैं। मतलब ये जो मनुष्य है तो मनुष्य का जो पुत्र होगा वो मनुष्य ही कहलाएगा ना, मनुष्य के ही गुण रहेंगे ना उसमें, ठीक है। चार क्या बोलते हैं, उसके नेत्र है, कान है, पैर है, ये सब मनुष्य की तरह ही रहेंगे ना, ठीक है। कि जानवर, अब अब कोई जानवर है जैसे बैल है तो गाय है तो गाय का जो बच्चा है वो गाय के तरह ही रहेगा ना, मतलब अनुवांशिक लक्षण उसमें पहुंचेगा ना, ठीक है। तो उसी तरह से कि किसी जीव के एक पीढ़ी से, है ना, मनुष्य को ले लेते हैं हम लोग, किसी जीव के एक पीढ़ी से उसी जीव के दूसरे पीढ़ी में, दूसरे पीढ़ी में, ये दूसरा पीढ़ी हो गया, लक्षणों के स्थानांतरण की प्रक्रिया को अनुवांशिकी कहते हैं, अनुवांशिकता कहते हैं, ठीक है, अनुवांशिकता भी कहते हैं, ओके। तो कौन से लक्षण का पहुंचना, अनुवांशिक लक्षणों का पहुंचना, ठीक है, यह कहलाता है आपका अनुवांशिकी, ठीक है। अब Heredity, ठीक है। अब आता है विभिन्नता, क्या आता है विभिन्नता है क्या भाई, ये ये अपने पास समानता है और समानता के साथ है डिसिमिलरिटीज, विभिन्नताएं क्या है, ठीक है। तो इसको समझने के थोड़ा समझना है अपने को, यहाँ शुरू करता हूँ मैं कि एक जाति एवं एक ही जनक की संतति पीढ़ी के सदस्यों के बीच, एक जाति, एक ही जाति एवं एक ही जनक, जैसे कि एक जाति हो गया और चला बात करते हैं, यहाँ पर बनाता हूँ मैं, एक जाति हो गया, इसके ये हो गया जनक, क्या हो गया जनक। तो एक, एक जाति एवं एक ही जनक, ये पूरा मनुष्य जाति है, ठीक है, ओके। यहाँ पर भी एक मनुष्य जाति है, ओके। तो एक ही जाति एवं एक ही जनक, एक ही जनक के बारे में बात कर रहे हैं, ये एक जाति है, दोनों जन एक ही जाति है ना। अब इस, इस इसको कट कर दो, एक ही जाति की जरूरत नहीं है अपने को, एक जनक की जरूरत है, ठीक है। तो एक ही जाति एवं एक ही जनक की संतति पीढ़ी को सदस्यों के बीच, संतति पीढ़ी, तो इसका संतति ये है, इसका संतति ये है, ठीक है। तो ये मनुष्य है तो इसका एक बच्चा हुआ, यहाँ पर दूसरा बच्चा हुआ, दो बच्चे होंगे, ठीक है, लड़का लड़की जो भी है वो फटाके के आधार पर समझ सकते हैं ना। चलिए, तो एक ही जाति एवं एक ही जनक की संतति पीढ़ी के सदस्यों के बीच, एक ही जनक, एक ही जनक, एक जनक, ठीक है, एक ही जनक की संतति पीढ़ी, ये संतति पीढ़ी है, ठीक है, संतति पीढ़ी के सदस्यों के बीच, सदस्यों के बीच समानता के बावजूद जो अंतर पाया जाता है, समानता देखिए पहले बात ये करते हैं कि इसका जो बच्चा हुआ होगा ये मनुष्य ही होगा, है ना, ठीक है, और इसका भी क्या है, मनुष्य है, इसके भी दो पैर, इसके भी दो पैर, दो हाथ, दो हाथ, ऐसे होते हैं, ठीक है। इसमें जो गुण रहेगा, जैसे कि गोरापन है तो इसमें भी रहेगा गोरापन, ठीक, बट किसी संतान के दो बच्चे अगर जुड़वा भी पैदा हो जाते हैं तब भी से हम लोग ना उन दोनों जुड़वा में से किस किस को अलग अलग है करके हम लोग पहचान लेते हैं।
इसके तीन बच्चे होंगे और तीनों सेम सेम दिखता है, तब भी हम लोग पहचान लेंगे। ऐसा कुछ ना कुछ तो उसमें क्या होगा, अंतर होगा ना, तभी हम लोग पहचान लेंगे कि ये ये राम है, ये श्याम है, ये गोलू है, है ना, ठीक है। मतलब तीनों जने इसी का ही संतान है और तीस, ती, तीनों में इसी का ही गुण आया है, इसी का गुण आया है ना। तो तो ऐसा नहीं होता कि हम लोग तीनों जने को एक ही दिखता है तो नहीं पहचान पहचान पाएंगे ना। तो यही बोला जा रहा है कि एक ही जनक की संतति पीढ़ी के सदस्यों के बीच समानता के बावजूद, समानता तो है तीनों में क्योंकि तीनों मनुष्य है, तीनों का रंग गोरा है, ठीक है, समानता के बावजूद जो अंतर पाया जाता है उसे ही विविधता या विभिन्नता कहते हैं, ठीक है। किसी का आ, आ, स, क्या बोलते हैं, हेल्थ थोड़ा कम रहेगा, किसी में नीलापन, सॉरी आंखों में भूरापन आ जाएगा, ठीक है, ऐसे ऐसे कुछ ना कुछ तो अंतर इसमें रहेंगे, उसी को हम बोलते हैं विभिन्नता, ठीक है। तो पुस्तक के आधार पर पहला टॉपिक क्लियर हो गया। दूसरा टॉपिक है आनुवांशिकी और मेंडल का योगदान, ठीक है। आनुवांशिकी और मेंडल का क्या है योगदान, क्या योगदान दिया है आनुवांशिकी में। तो मेंडल का योगदान क्या हुआ है कि सर्वप्रथम मेंडल क्या थे, ये थोड़ा सा जानकारी बता देता हूँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। सर्वप्रथम क्या करते हैं कि ग्रेगर जोहान मेंडल होता है ना, आनुवांशिक जनक किसको बोलते हैं, ऐसे बोलेंगे तो ग्रेगर जोहान मेंडल को, ठीक है, ओके। आनुवांशिक जनक किसको बोलेंगे, ग्रेगर जोहान मेंडल को, ठीक है। तो सर्वप्रथम ये जो मेंडल थे ना, ऑस्ट्रिया के ना एक पादरी थे, ठीक है। वो बागवानी करते थे और वही आप बागवानी करते करते मटर के पौधे के ऊपर उसने क्या किया, अध्ययन किया, ठीक है, और आनुवांशिक को अच्छी तरह से समझाने की कोशिश की। बस यही है, इसको लिखना नहीं है आपने को, ठीक है। पुस्तक के आधार पर ही चलते हैं ना, ठीक है। तीसरा चलते हैं हम लोग टॉपिक नंबर थ्री, मेंडल के प्रयोग उसका उद्देश्य। तो मेंडल का प्रयोग का सबसे बड़ा उद्देश्य ये था कि किसी भी एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में आनुवांशिक लक्षण कैसे पहुंचती है, ठीक है ना, उसका उद्देश्य यही था, ठीक है। मतलब वो समान रूप से ये समझना चाहते थे कि अगर जो जनक है उसमें जनक में जो गुण होती है, ठीक है, वो संतानों में किस तरह से पहुंचती है, कि पूरा का पूरा गुण पहुंचती है कि आधा गुण पहुंचती है, ठीक है ना, यही समझना है। ये है आपके मेंडल के प्रयोग का उद्देश्य, ये भी आपको नहीं लिखना है, ठीक है ना। चलिए आगे पॉइंट आता है, मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर के पौधे का चुनाव क्यों किया, ये क्वेश्चन बन सकता है आपका, ठीक है ना, क्योंकि बुक में अलग से आपको क्वेश्चन बनाकर नहीं दिया जाता है, केवल टॉपिक देता है। यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है कि मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर के पौधे का चुनाव क्यों किया। चलिए थोड़ा समझते हैं। चलिए इसके लिए मैं थोड़ा सा बुक का सहायता ले लेता हूँ, ठीक है। फर्स्ट नंबर का है ये, है ना, कि मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर का पौधा का चुनाव क्यों किया, ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो पहला देखिए, मटर एक वर्षीय पौधा है। अब एक वर्षीय पौधा है तो क्या होगा कि जल्दी से ही आ, उसका उत, आ, क्या कहते हैं, उत्पादन किया जा सकता है और जल्दी से उसका परिणाम भी निकल सकता है। एक पीढ़ी का, एक पीढ़ी मान जाइए एक वर्षीय पौधा नहीं होता, दो वर्षीय पौधा, तो दो वर्ष तक इंतजार करना पड़ता उस वैज्ञानिक को जी उसका उत्पाद प्राप्त करने के लिए या उसमें कौन कौन सी विभिन्नता है उसको जानने के लिए, ठीक है। तो मटर एक वर्षीय पौधा है, इसीलिए मेंडल ने उसको अपने प्रयोग पर लिया, ठीक है। जीवन चक्र छोटा होने के कारण उसकी अनेक पीढ़ियों का अध्ययन सरलता से किया जा सकता है, एक साल में कई बार किया जा सकता है, ठीक है।
इसे पर परागण करवाया जा सकता है। पर परागण मतलब यहाँ पर एक पुष्प के परागकोश से निकलकर परागकण है वो दूसरे पुष्प में पहुंचता है ना, ठीक है, उसको बोलते हैं परागण। क्या बोलते हैं? परागण। या उसी पुष्प का परागकण है वो वर्तिकाग्र तक पहुंचता है, जिसका मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखी है, आप देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा परागण क्या है करके, ठीक है। बारहवीं का क्वेश्चन में परागण क्या है, है ना। तो देखिए अपने पुष्प का अपने ही पुष्प में जाता है उसको बोलते हैं परागण, ठीक है। और अपने ही पुष्प का किसी दूसरे पौधे के पुष्प में जाता है, ठीक है ना, क्या जाता है? परागकण, तो उसको बोलते हैं परपरागण, ठीक है। तो इसमें परपरागण करवाया करवाया जा सकता है जिससे संकरण होता है। संकरण क्या है ये भी क्लियर कर लेंगे, ठीक है। मतलब दो अलग अलग वैरायटियों को है ना आपस में इकट्ठा करना, तो हाइब्रिड कहता है वो, अलग अलग वैरायटियों को मिलाकर एक नया वैरायटी का निर्माण करना, उसको संकरण कहते हैं, ठीक है। सामान्यतः मटर में स्वपरागण एवं निषेचन होता है, परपरागण भी होता है, स्वपरागण भी होता है, निषेचन भी होता है, ठीक है, जिससे पीढ़ी दर पीढ़ी में लक्षण शुद्ध बने रहते हैं, इसलिए उन्हें मेंडल ने किसका मटर का प्रयोग किया, ठीक है। इसका पौधा द्विलिंगी होता है, द्विलिंगी मतलब नर जनन अंग और मादा अंग दोनों एक जगह मिलेंगे, ठीक है। यदि इसमें पुमंग को हटा दिया जाए तो वहाँ एक लिंगी के समान व्यवहार करता है। देखिए एक होता है पुमंग, ये पुष्प है तो पुष्प में क्या होता है, एक पुमंग होता है और एक क्या होता है, जयांग होता है। तो पुमंग है वो नर जनांग है और जयांग है मादा जनांग है। अगर जयांग को हटा देंगे तो वो नर जना, वो नर जना, नर पुष्प की तरह कार्य करेगा। अगर पुमंग को हटा देंगे और जयांग को रखेंगे तो वो मादा पुष्प की तरह, मतलब एक लिंग की तरह कार्य करेगा, दोनों में से एक को हटा दिया जाए तो, ठीक है। इसलिए इस मटर का पौधा का यूज़ किया, ठीक है। संकरण से प्राप्त संकर पौधे पूर्णतः जनन योग्य थे, ये तो क्लियर है। मटर के काफ़ी इसको लिखने की जरूरत नहीं, पाँच आप लोग क्या लिख देना, कारण लिख दीजिए। चलिए क्लियर हो गया फोर्थ नंबर का टॉपिक। फाइव्थ टॉपिक में चलते हैं। फाइव्थ टॉपिक में आपको यहाँ पर क्वेश्चन, यहाँ पर एक चीज़ और फाइव में कर देते हैं कि मेंडल ने क्या क्या लक्षण लिए, ये क्वेश्चन आ सकते हैं आपका, क्या क्या लक्षण लिए। तो मेंडल ने क्या क्या लक्षण लिए यहाँ पर पूरा देख लेते हैं, किस किस पर अध्ययन किया है, आकार पर किया है, रंग पर किया है, ठीक है, फल के आकार पर, ये सब लिया गया है, ठीक है। सात प्रकार के लक्षण लिए। तो मेंडल ने अपने प्रयोग में कितने लक्षण लिए ऐसे बोलेंगे तो सात लक्षण लिए, ठीक है। ओके, इसको आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए वगैरह वगैरह कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब बात ये आती है कि आगे मेंडल के क्रॉस, मेंडल के क्रॉस मतलब मेंडल ने किस तरह से क्रॉस करवाए, ठीक है। आगे का टॉपिक है मेंडल के प्रयोग के परिणाम, कि कैसे परिणाम हुए, ठीक है। तो परिणाम तो अनेक प्रकार से, जिसमें से मैं केवल एक दो ही बता पाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं कि उन्होंने एक बैगनी पुष्प वाला पौधा लिया, एक सफ़ेद पुष्प वाला पौधा लिया, ठीक है। अब मान लो जाए इन दोनों में उन्होंने क्रॉस कराया, तो ये यहाँ पर क्या है, क्रॉस कराना बस सिखा रहा हूँ आपको, ठीक है, कैसे क्रॉस करवाते हैं ना, कि ये बैगनी है और ये सफ़ेद है, मान लीजिए दोनों के बीच क्या कराया गया, क्रॉस कराया गया, तो कौन से कलर के फूल प्राप्त हुए, इसी को समझना है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग गैमेट्स लेते हैं, इसको बोलते हैं गैमेट्स, ठीक है। एक कैपिटल वी एक स्मॉल we लेते हैं, ठीक है। इन दोनों में क्रॉस कराते हैं, तो कैसे क्रॉस कराते हैं देखिए, चारों को लेकर स्मॉल we small we है, ठीक है। अब मैं क्रॉस करवाने का तरीका समझाता हूँ थोड़ा से।
ये यहाँ से मिलता है अपने को कैपिटल वी, ठीक है, ओके, और यहाँ से मिलता है इसको कैपिटल वी, ठीक है, और ये पूरे दोनों है कैपिटल, और यहाँ जाता है एक कैपिटल वी और यहाँ जाता है एक कैपिटल वी, हो गया। स्मॉल we के बारे में बात करते हैं, एक स्मॉल we यहाँ जाता है, एक स्मॉल we यहाँ जाता है, एक स्मॉल we यहाँ, एक स्मॉल we यहाँ। मतलब आपको क्या प्राप्त हो, capital V small V, capital V small V, capital V small V और कैपिटल वी स्मॉल वी। तो कैपिटल वी प्रदर्शित करता है बैगनी को, स्मॉल we प्रदर्शित करता है सफ़ेद को। तो यहाँ पर देखो एक कैपिटल है और एक स्मॉल है। तब तो इसको बता दूँ, इस, इसको समझने के लिए आपको प्रभाविता का नियम समझना पड़ेगा। प्रभाविता का नियम है, आगे आपको पढ़ाऊँगा, ठीक है। और इसमें प्रभाविता के नियम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रभाविता का नियम भी दिया गया है, उसको भी आप लोग देख लीजिए, ठीक है, ओके। तो इसमें क्या होता है कि ये जो बड़ा वाला है ये छोटे वाले के ऊपर क्या होता है, प्रभावी रहता है। मतलब ये क्या प्रदर्शित करता है, ये बैगनी को प्रदर्शित करता है ना। तो बैगनी प्रदर्शित करता है तो क्या करेगा, इसका जो पॉइंट है, इसका जो नाम रहेगा वो पूरा पूरा बड़ा वाला के ऊपर निर्भर करेगा, ठीक है। मतलब ये छोटा वाला है दब जाएगा, अप्रभावी हो जाएगा, ये हो जाएगा प्रभावी। तो ये जो उत्पाद प्राप्त हुई, उत्पाद बोलते हैं इसको, इसको संतान बोल सकते हैं, ठीक है। संतान जो प्राप्त हुई है, जो पौधे प्राप्त हुई है, ठीक है, इसको एफ वन पीढ़ी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बोलते हैं एफ वन पीढ़ी, ठीक है, एफ वन जनरेशन। तो यहाँ पर जो प्राप्त हो उसका क्या नाम होगा, इसका तो बैगनी लिख दिया ना, इसका क्या लिख दिया, सफ़ेद लिख दिया ना। अब इसका क्या नाम है, एक कैपिटल है स्मॉल, तो इसका नाम हो जाएगा बैगनी, क्योंकि मैंने बताया था कि बड़ा वाला इसके ऊपर क्या होता है, प्रभावी होता है। इसका नाम भी बैगनी, इसका नाम भी बैगनी, इसका नाम है, लेकिन ये संकरित बैगनी होगा। संकरित मतलब अशुद्ध, अशुद्ध बैगनी बोलेंगे इसको, ठीक है, अशुद्ध बैगनी, अशुद्ध बैगनी, अशुद्ध बैगनी, ठीक है। तो ये हो गया एफ वन पीढ़ी। कौन हो गया, एफ वन पीढ़ी। अब बात ये करते हैं कि यदि एफ वन पीढ़ी के पौधे को आपस में फिर क्रॉस कराया जाए, कैपिटल वी स्मॉल we है ना, और कैपिटल वी है और स्मॉल we है, इसमें क्रॉस कराया जाए, ठीक है, तो इसके फलस्वरूप जो आएगा उसको बोलेंगे हम लोग एफ टू पीढ़ी। मैं क्रॉस कराना सिखा रहा हूँ, ठीक है। ये चलिए कैपिटल वी यहाँ से जाएगा, यही नियम है सेम, ठीक है। क्या होगा यहाँ पर, कैपिटल वी मिलेगा, कैपिटल वी इसको मिलेगा, ठीक है। यहाँ से जाएंगे तो इसको स्मॉल we मिलेगा, स्मॉल we मिलेगा, इसको भी स्मॉल we मिलेगा, ठीक है। यहाँ से जाएंगे तो एक कैपिटल वी मिलेगा, ये कैपिटल है ना, ठीक है, इसको मैं रेड में कर देता हूँ कैपिटल को, ठीक। यहाँ से कैपिटल मिलेगा और एक कैपिटल यहाँ मिलेगा, ठीक है, ये कैपिटल है ना। यहाँ से ऐसे जाएंगे तो स्मॉल मिलेगा, स्मॉल मिलेगा अपने को, स्मॉल, और यहाँ भी एक क्या मिलेगा, स्मॉल मिलेगा। अब देखो हमारे पास क्या क्या मिल रहा है ना, समझना ध्यान से, रुको, यहाँ से एक कैपिटल मिला है जी, यहाँ से एक कैपिटल मिला है ये, और यही से एक कैपिटल इसको भी मिला है, ये दो कैपिटल, ठीक है। इसको नीचे लिख देता हूँ मैं, एक कैपिटल और यहाँ से एक कैपिटल यहाँ मिला है, ठीक है। इसमें भी क्या हुआ है, एक कैपिटल यहाँ मिला है, यहाँ से एक कैपिटल, यहाँ से एक, दो कैपिटल हो गया ना। इसका कैपिटल कहाँ गया, यहाँ गया है कैपिटल, ठीक है। और यहाँ कहाँ है, एक कैपिटल यहाँ आया है, ठीक है। अब बात करते हैं थोड़ा स्मॉल की। तो ये स्मॉल वाला यहाँ गया है, तो एक स्मॉल यहाँ हो गया, एक स्मॉल यहाँ गया है, और इसका एक स्मॉल यहाँ गया है, इसका एक स्मॉल यहाँ गया है, ठीक। तो capital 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 small capital small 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 ऐसे प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो अब इसका नाम कैसे करेंगे, तो देखिए ये कैपिटल कैपिटल है वो हो जाएगा शुद्ध बैगनी, बैगनी हो जाएगा, ठीक है। और ये कैपिटल भी कैपिटल भी स्मॉल भी है, तब मैंने बताया था कैपिटल भी स्मॉल भी मतलब बैगनी ही रहेगा, बट इसका नाम हो जाएगा अशुद्ध या तो संकरित बैगनी कहेंगे, इसका नाम भी संकरित बैगनी है, ठीक है, दोनों का। और ये क्या है, दोनों छोटे छोटे है ना, तो छोटे छोटे क्या बोलते हैं, सफ़ेद सफ़ेद। तो इसका अनुपात कितना है देखो, आ, आ, ये एक जने है ना, एक अनुपात, ये कितने जने, दो जने हैं, ये capital B small B capital small B और स्मॉल स्मॉल बी एक, इसका अनुपात आया एक अनुपात दो अनुपात एक, ठीक है। लेकिन फिनोटाइप को देखे हैं, शारीरिक संरचना को देखते हैं तो तीन बैगनी है और एक सफ़ेद है, तीन अनुपात एक। अगर फिनोटाइप को देखते हैं तो तीन अनुपात एक, और जीनोटाइप को देखते हैं, जीन को देखते हैं, इसके अंदर के बोलते हैं जीन, जीन को देखते हैं तो ये एक अनुपात दो अनुपात एक। और एफ वन पीढ़ी में, अच्छा ये एफ टू पीढ़ी है ना, ठीक है, एफ वन पीढ़ी में क्या होगा, अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक, क्योंकि सब जने समान समान आया ना। इस तरह से ये हो गया क्रॉस। क्रॉस कोई इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन सीखना पड़ता है आपको, ठीक है। आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं क्रॉसिंग तो मैं बता दिया, ठीक है, संभाव्यता और अनुमान की जांच इसको बता दिया मैंने, ठीक है। इसी के आधार पर आपको क्लियर करना है। और आगे हम लोग पढ़ेंगे मेंडल के नियम, मेंडल के नियम। तो मेंडल के नियम के लिए मैं जो वीडियो दूंगा वो बारहवीं का वीडियो रहेगा, ठीक है, लगभग लगभग बारहवीं का वीडियो रहेगा जो आपको क्लियर करना है। वो दसवीं के लिए भी एकदम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कहा जाए, क्योंकि दोनों वीडियो बनाना पड़ता है, तो मैं बारहवीं को ही बनाऊंगा और दसवीं बनाऊंगा तो बहुत लंबा जाएगा, इसलिए ना मैं बारहवीं की वीडियो बना रहा हूँ, उसको आपको क्लियर करवा देते हैं, ठीक है। या तो प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर लाइन से आपको मिलेगा अध्याय पंद्रह का पूरा वीडियो, ठीक है। मेंडल के नियम, मेंडल के नियम के जस्ट बाद पढ़ेंगे हम लोग सिकल सेल के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद मनुष्य में लिंग का निर्धारण पढ़ेंगे, ठीक है, वो सब मिलेगा आपको।